हेलो आपिता और गाईज आज की इस वीडियो में हम अपनी उन गलतियों के बारे में बात करेंगे जो हम डेली रूटीन में तो करते हैं जब हम अकाउंट्स पढ़ते हैं लेकिन उसके साथ साथ के ही गलतिया हम अपने एक्जाम में भी धोराते हैं और एक्जाम में करने की वज़े से हमारे मार्क्स कट हो जाते हैं तो यसे कौन सी गलतिय हैं जो हम अपने एक्जाम में करके आते हैं और जिनकी वज़े से मार्क्स कट हो जाते हैं तो एंड तक वीडियो देखना था कि आपको अपनी हर गलती का पता लग सके ठीक है तो बात करते हैं हम गाइस अपने गलतियों से यानि कि आज हम अपनी गलतियों के वारें पढ़ने वाले हैं बहुत कम लोग हैं जो अपनी गलतियों को सुनना पसंद करते हैं लेकिन ये गलती गाइस ना सिर्फ आप से हम लोगों से भी होती हैं लेकिन हम लोगों से होने का नहीं होती थो पैंसे बना डालते हो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आपको फॉर्मिट बनाते ह्किस चीज का धियान है गैस सबसे पहली चीज आपको name & heading का धियान रखना है यानि कि अगर आपको company का name mention है question में और आप let suppose करो कि किसी का trial balance बना रही हो किसी company का और आपको उस company का name mention है तो आपको company का name लिखना है यानि कि अगर name suppose अक्षे and sons है तो आपको वो mention करना है ठीक है उसके बाद name लिखने के बाद heading proper होनी चाहिए heading में क्या आजाते है आप अगर trial balance बना रहे हो तो आपको trial balance full name mention करना है उसके बाद आपको पता ही है na for the year ended and as on जैसे balance sheet के लिए हम as on और date आता है और accounts वगरा के लिए हम for the year ended लिख देते हैं तो आपको वो भी लिखना है अगर आप वो नहीं लिखोगे तो हाँ marks किसी भी चीज के आपके काट लिए जाएंगे तो as on और for the year ended का खास ध्यान रखना है ये तो बात करी guys हमने name की और for the year ended की अब हम बात करते है size की यानि कि जब आप अपना format बनाते हो तो आपको अच्छा खासा ध्यान रखना है size पर let's suppose आप लोगों को trial balance के अलावा जिससे ledger की अगर में बात करूं ठीक है हम purchase account बनाते हैं right so हम purchase account बनाते हैं वक्त आपको पता है T type का account होता है ठीक है थोड़ा सा इधर को खिसकाते हैं इसे हम right amount T type का होता है ये date, particulars, right amount और same चीज़ गाइस इस तरफ भी आती है right यहाँ पर भी आपका amount, date, particulars, amount आता है right आप इस तरीके से लिखते हो अपना ledger बनाते हो ठीक है तो आपको debit और credit लिखना नहीं भूलना ये भी लिखना है दूसरी चीज़ गाइस इसके size की जब हम बात क करेंगे तो देखो आपको amount का column at least इतना वड़ा होना चाहिए कि आपके question का amount proper आ सके like अगर 50,000 मुझे लिखना है तो 50,000 में proper लिख सको ऐसा ना हो कि ये number इस format से बाहर निकल रहे हो या फिर ये format इतना चोटा अगर आप कर दो कि भी वो number proper आ ही ना पाए तो ऐसा भी नहीं करना तो आपको size का अच्छा खासा ध्यान रखना है sometimes student इसमेंना common सी mistake क्या करते है सारे column equal size के बना देते हैं यहाँ पर equal size सब में समानता नहीं हो रही है बठवारा नहीं हो रहा है यहाँ पर format बन रहा है तो आपको date का column छोटा रखना होता है कि जिसमें clear date आ सके तो आपको इस चीज का ध्यान अच्छा खासा रखना है practice करोगे आदत बढ़ जाती है लेकिन practice नहीं करोगे तो आदत नहीं पड़ेगी तो आपको अपने घर से ही या फिर आप जब practice करने बैठ तो इस चीज का अच्छा खासा ध्यान रखना है otherwise teacher ना irritate हो जाती है second चीज guys general entry यानि क हम normally journal entry जब pass करते हैं तो हम normal क्योंकि हम लोगों को इतनी practice कराई जाती है जैसे rectification of error की journal entry 12 की बात करूँ तो share capital की journal entry की हम लोग format बनाना journal का भूल जाते हैं तो guys यह कलती नहीं करनी journal entry पास करते वक्त उसके format का ध्यान रखना है आपको पता है format में आप debit credit side बनाते हो ना और उसमें amount भी mention करना होता है कि भाई यह जो भी figures हैं रुपीज में हैं ठीक है तो आपको journal entry बनाते वक्त हर एक proper जो journal का format होता है date particular LF debit credit proper बनाना है साथ के साथ journal entry पास करते हैं वक्त narration जरूर लिखनी है otherwise half marks आपके narration का कर जाएगा तो इस चीज़ का खास धिहान रखना है इसके बाद guys एक बहुत common से mistake है जो कि है amount की अब आप बोलो कि amount में हम क्या गलती करते हैं आपको अगर कोई number लिखने को कहते हैं तो हर एक student को नहीं अलग अनोखा तरीका होता है like किसी को बोला 23,000 लिखने को तो कोई ऐसे लिख देता है ठीक है कोई ऐसे लिखता है ठीक है तो देखो number लिखने का एक तरीका होता है clean होने चाहिए सबसे पहली बात तो साफ number लिखने चाहिए कई बार student ऐसे कुछ ऐसे word बना देते हैं कि उन्हें खुद भी समझ नहीं आता कि उन्होंने one लिखा या seven लिखा है अगर आप amount लिखते हो तो आपको comma को यूज करने की habit डालो लाइक अगर मैं one lakh twenty three thousand लिखू तो मुझे comma लगाना आना चाहिए मैं सिर्फ लिखने को ऐसे भी लिख सकती हूं बट यह और इसमें फर्क है तो try कि आप comma लगाना सीखो practice में लेके आओ यह तो हुई amount की बात guys अब हम लोग बहुत जादा short form यूज करने लग जाते हैं अपने accounts में like जो कुछ हद तक तो ठीक है valid रहती है जैसे आपने amount के sign के लिए rupees का sign लगा दिया ठीक है लेकिन जब आप journal की ledger की purchase के लिए purchase account के लिए सिर्फ P.O.R. लिख दिया नहीं guys गलत हो जाएगा marks कर जाएगे तो आपको बहुत जादा short form नहीं यूज करनी और जहां पर आपको proper चीज बतानी है purchase account है तो आपको पूरा mention करो particular है तो पूरा mention करो कि particular लिखा है हमने generally हम जल्दी में particulars पर P.A.R.T. लिखके छोड़ देते हैं तो यह गलती नहीं करनी short forms नहीं यूज करनी और जहां तक minimum हो सके आप करो लेकिन नहीं यूज करो यही कोशिश करो इसके अलावा guys आपको किस तरीके से अपने accounts के paper में cut करना होते है क्योंकि गलती होना लाजमी है लेकिन आपको किस तरीके से उस गलती को काटना है अगर आपने कोई number या amount गलत लिख दिया था तो please इसे गुचड मुचड नहीं करना अगर आपने 23,000 गलत लिखा था तो आप normally इसको cut कर सकते हो आप उनसे क्यों छुपाना चाहते हो कि आपसे गलती हुई थी हुई है इसमें भी पता चल रहे गलती हुई है इसमें भी पता चल रहे गलती लेकिन गुचड मुचड मतलब like ऐसे जो हम कर देते हैं वो चीज नहीं करनी इससे आपके paper की presentation खराब होती है तो आप simple अगर कोई word गलत लिख दिया कोई number गलत लिख दिया तो आप उसे ऐसे cut कर सकते हुई इतना एक तो चीज धियान रखनी है इसके साथ सथ ये तो guys आपके common mistakes है जो हम करते हैं और हमें नहीं करनी है इसके साथ सथ आपको cleanly नेस पे जरूर धियान देना है neat and clean यानि teacher को समझने में असानी रहे जब चीजे समझ नहीं आती teacher को तो teacher उस चीज के marks नहीं देती तो teacher समझ सके इसलिए थोड़ा स्पेस लेके चलो एक ही बार paper होते हैं कोई paper में कंजूसी मत करो कि paper का जादा space लग रहा है paper खुला डुला करो ताकि आपकी हर एक चीज विजिबल ह और उसके marks मिल सके तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर आपको अपने accounts के paper को attempt करना है I hope यह information आपके लिए useful रही होगी thank you